प्रात काल जो ले नाम हमारा ताहि दिन न मिले आहारा। सुंदर कांड का एक श्लोक। कैसे सिर्फ एक श्लोक उठाकर उसका अनर्थ किया जा रहा है, इस एक श्लोक से समझा जा सकता है। कोई श्लोक क्यों आया, उसके आगे पीछे के श्लोक किस संदर्भ में है, इससे कोई मतलब नहीं। ऐसा ज्यादातर सनातन विरोधियों द्वारा किया जा रहा है। अब क्योंकि हिंदू के पास समय नहीं है तो वो अपने ग्रंथ पढ़ता नहीं है और न ही तर्क कर पाता है। ऊपर लिखे श्लोक को ये कहा जाता है कि हनुमान जी गुस्से में बोल रहे हैं कि जो भी मेरा नाम लेगा उसको उस दिन भोजन न मिले। वास्तव में ऐसा कुछ नहीं है। जब हनुमान जी लंका पहुंचे और विभीषण से मिले तो विभीषण जी रोते हुए हनुमान जी से बोले कि मैं तो राक्षस हूँ, ढंग से पूजा पाठ नहीं जानता, मेरा शरीर तामसिक है, क्या राम जी मुझे अपने चरणों में स्थान देंगे, कृपा करेंगे? तब हनुमान जी आंखों में जल भर कर बोले कि भाई तुम अपनी कहते हो, अब मेरी सुनो। मैं इस समय वानर की अधम योनि में हूँ, सबसे नीच जाति है मेरी। उस पर वानर बुद्धि, जानते हो न कि कितने चंचल होते हैं हम लोग। पूजा पाठ तो बहुत दूर की बात है। अगर हम जैसे वानरों का कोई सुबह सुबह नाम ले तो उसको कोई आहार भी न मिले, लेकिन राम जी ने मुझ पर और हम वानरों पर भी बहुत कृपा की है तो तुम पर भी अवश्य ही कृपा करेंगे। अब समझे कि क्या मर्म था और क्या समझा दिया गया। इस चक्कर में लोगों ने हनुमान जी की पूजा सुबह करनी ही बंद कर दी। इसलिए या तो खुद पढ़िए या फिर सत्संग जरूर करिए और अपने बच्चों को भी Sanatan Dharma से अवगत करवाएं। सीताराम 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 जी, हनुमान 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 जी।